तो Priyanka Gandhi पूर्वांचल के दौरे पर हैं। प्रयाग से काशी तक आज प्रियंका जलमार्ग से जनसंपर्क करने वाली है, जिसके पहले प्रियंका ने ट्वीट कर एक फोटो शेयर करते हुए लिखा कि स्वराज भवन के आंगन में बैठे हुए वो कमरा दिख रहा है जहां मेरी दादी का जन्म हुआ। रात को सुलाते हुए दादी मुझे जोन ऑफ आर्क की कहानी सुनाया करती थी। आज भी उनके शब्द दिल में गूंजते हैं। प्रियंका ने कहा कि वो कहती थी, निडर बनो और सब अच्छा होगा। Priyanka Gandhi का ट्वीट हम आपको उनके शब्दों को ही शब्दशः दिखा रहे हैं। स्वराज भवन के आंगन में बैठे हुए वो कमरा दिख रहा है जहां मेरी दादी का जन्म हुआ। रात को सुलाते हुए दादी ने मुझे जोन ऑफ आर्क की कहानी सुनाया करती थी। आज भी उनके शब्द दिल में गूंजते हैं। प्रियंका ने आगे लिखा कि वो कहती थी, निडर बनो और सब अच्छा होगा। तो कांग्रेस महासचिव Priyanka Gandhi का ये ट्वीट हम आपको दिखा रहे हैं। दरअसल ये ट्वीट उन्होंने इंदिरा गांधी को याद करते हुए लिखा है और ये कहा कि वो अक्सर उन्हें निडर बनने के लिए कहा करती थी। तो Priyanka Gandhi पूर्वांचल दौरे पर हैं। उनका दौरा कैसा रहेगा, क्या रूट है, हम आपको सिलसिलेवार तरीके से दिखा रहे हैं। प्रयागराज से वाराणसी तक 140 किलोमीटर का स्टीमर से सफर। मिर्जापुर में एक दिन रुकेंगी, कालीन बुनकरों से मिलेंगी प्रियंका। मिर्जापुर में शाम को जनसभा को संबोधित करने का एक कार्यक्रम Priyanka Gandhi का रखा गया है। मंगलवार को विंध्याचल से मौलाना इस्माइल चिश्ती की मज़ार पर पहुंचेंगे प्रियंका। मिर्जापुर के ग्रामीण इलाकों में जनसंपर्क और शाम को एक रोड शो Priyanka Gandhi का तय किया गया है। बुधवार सुबह वाराणसी पहुंचेंगी Priyanka Gandhi. वाराणसी में सबसे पहले प्रियंका सुल्तान केश्वर पहुंचेंगे। प्रियंका पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के पैतृक घर भी जाएंगी, एक अहम पड़ाव रहेगा। पुलवामा हमले में शहीद महेश यादव के परिजनों से भी Priyanka Gandhi मुलाकात करने जाएंगी। जैन धर्म के प्रतिनिधियों से मुलाकात और बाबा विश्वनाथ के दर्शन करेंगे। प्रियंका दशाश्वमेध घाट पर पहुंचेंगी और मंदिरों में पूजा अर्चना करेंगे। ये सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। बोट की ये तस्वीर है जहां पर Priyanka Gandhi की मौजूदगी जो है वो देखने को मिल रही है और इस वक्त बोट पर सवार होकर Priyanka Gandhi अपनी इस यात्रा में आगे बढ़ेंगी।
गंगा के रास्ते प्रियंका का प्रयाग से काशी तक का ये सफर कई पड़ावों से होकर गुजरेगा और लगातार हम आपको वो जानकारी अभी दे रहे थे। दरअसल छतनाग प्रयागराज से 80 घाट वाराणसी तक का सफर प्रियंका का 140 किलोमीटर लंबा सफर है और 3 दिन में सफर को पूरा करना है प्रियंका गांधी को। और लेकिन 3 दिन में कई महत्वपूर्ण जो क्षेत्र हैं वहां पर प्रियंका के कई कार्यक्रम जनसंवाद के हैं। इसके अलावा रोड शो के भी कार्यक्रम जो हैं प्रियंका गांधी ने किए हुए हैं। तो जो 140 किलोमीटर का जो सफ़र है, क्या वो कांग्रेस को सत्ता तक पहुंचने में मदद करेगा या फिर ये दूरी क्या सत्ता तक पहुंचने की कांग्रेस की 140 किलोमीटर में पूरी हो जाएगी? ये अपने आप में कई बड़े और बहुतेरे सवाल हैं जो खड़े हो रहे हैं। प्रियंका गांधी का पूर्वांचल दौरा बहुत मायनों में खास है, जिसमें एक सबसे बड़ी बात वो ये कि पूर्वांचल जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र भी है और पूर्वांचल जो है वो uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का गढ़ भी है। तो नदी से सटे गांव में स्टीमर से पहुंच रही हैं प्रियंका गांधी। बोट यात्रा प्रियंका गांधी की जो शुरू हो चुकी है, ये जानकारी हम आपको दे दें। दौरे के अंत में आप कार्यकर्ताओं के साथ होली मिलन का कार्यक्रम भी प्रियंका गांधी का है। तो बहुत खास है प्रियंका गांधी का ये कि ये बोट यात्रा, और कांग्रेस को ये उम्मीद है कि इस बोट यात्रा से ज़रूर लोगों के बीच में कांग्रेस का जो खोया हुआ जनाधार है वो मजबूत होगा। तो प्रियंका गांधी क्या वाकई में बोट यात्रा के सहारे अच्छे दिन ला पाएंगी कांग्रेस के?
कौन सा घाट है? मनैया। चले चले।
विनय हमारे संवाददाता, दिनय हमारे संवाददाता हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं प्रयागराज से। दिनय, तस्वीरें हम देख रहे हैं, छतनाग से बोट यात्रा शुरू हो चुकी है और पहला पड़ाव क्या रहेगा प्रियंका गांधी का, क्या कुछ जानकारी और कौन कौन लोग उनके साथ इस बोट यात्रा में शामिल हैं?
देखिए भुवन, मैं थोड़ा स्पष्ट कर दूं, अभी उनकी जो गंगा यात्रा है वो अभी शुरू नहीं हुई है, बल्कि थोड़ी देर में जो मनैया घाट है गंगा का करछना में पड़ता है, वहां से शुरू होगी।
जी
वहां पर प्रियंका गांधी पहुंचने वाली हैं। इसके पहले संगम में प्रियंका गांधी आई हैं। उन्होंने लेटे हनुमान मंदिर में पहले दर्शन किए हनुमान जी के और उसके बाद में संगम में पूजा अर्चना की है, माँ गंगा का दुग्धाभिषेक किया है और उसके बाद में वहाँ छतनाग से होते हुए कार के जरिए वो मनैया घाट पहुंचने वाली हैं, जहां पर उनकी आज की गंगा यात्रा का आगाज होगा।
अगर आप बात करें उनके साथ कौन कौन से लोग हो, तो मुख्य रूप से राज बब्बर उनके साथ में है, प्रमोद तिवारी उनके साथ में है, कांग्रेस के संजय सिंह उनके साथ में है और आसपास के खासकर पूर्वांचल में जो असर रखने वाले जो नेता हैं, कुछ दलित नेता भी उनके साथ में हैं, महिला नेताओं का भी एक बड़ा समूह उनके साथ में है। तो इस तरीके से देखा जाए तो प्रियंका का जो एक लक्ष्य है, जो टारगेट है पूर्वांचल, उससे जुड़े हुए और वहाँ के जातीय समीकरण से जुड़े हुए जो लीडरान हैं, जो नेता हैं, वो उनके साथ में हैं। जी
जी, लेकिन दिनेश, क्या खास रहेगा इस वोट यात्रा में? चूंकि ये एक बात तो साफ है कि ये चुनाव के मद्देनज़र वोट यात्रा है जिसमें वोट पर भी चर्चा होगी, लोगों से भी मुलाकात वो करेंगी, लेकिन कांग्रेस क्या देख पा रही है? क्योंकि अब तक रायबरेली और अमेठी में हम कहें कि पार्टी के लिए प्रचार या तैयारियों में सहयोग करती रही प्रियंका गांधी, अब सीधे तौर पर कांग्रेस के लिए वोट की अपील करेंगी लोगों से। तो आपको क्या लगता है, ख़ासतौर पर पूर्वांचल का जो इलाका है, छतनाग प्रयागराज से 80 घाट वाराणसी तक का, यहाँ पर कितनी पकड़ मजबूत बना पाएगी कांग्रेस इस वोट यात्रा के सहारे? आपकी अपनी समझ क्या कहती है?
देखिए, वो मेरा मानना है कि ये जो क्षेत्र है, इस पूरे क्षेत्र में कांग्रेस की फिलहाल कोई पकड़ नहीं है और पिछले अगर लोकसभा चुनाव को देखें तो पूरे पूर्वांचल में कांग्रेस शून्य पर थी, कोई सीट उसको नहीं मिली थी। तो जाहिर सी बात है कि इस पूरे इलाके में बड़े बड़े दिग्गज हैं, जैसे मोदी जी का ये लोकसभा क्षेत्र है, इसके अलावा मनोज सिन्हा का भी लोकसभा क्षेत्र पड़ता है, इसके अलावा uttar pradesh के मुख्यमंत्री का भी पड़ता है। तो इन सब बड़े दिग्गजों के साथ में उनका एक तरीके से मुकाबला है, जिसको रखते हुए कहीं ना कहीं कांग्रेस को और प्रियंका को अपनी सारी ताकत यहाँ लगानी होगी। इसी वजह से प्रियंका ने भी अपनी गंगा यात्रा में उन्हीं मिथकों का प्रयोग किया है जो कमोवेश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने चुनाव कैंपेन के समय किया था बनारस में। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस पूरी यात्रा में जो लक्ष्य बनाया है कांग्रेस ने, वो गंगा के किनारे रहने वाले वो जातियां और वो वर्ग विशेष हैं जो कभी पहले कांग्रेस का वोट थे, वोटर्स थे, लेकिन बाद में जो नए समीकरण सियासत के आए, खासकर मायावती के आने के बाद में और बीजेपी के आने के बाद में, वो वोट बैंक उनसे छिटक गया है। इसी वजह से दलित और कुछ हद तक मुस्लिम जो वोटर्स हैं, जो गंगा के किनारे आसपास रहते हैं अपनी रोजी रोटी के लिए किसी रूप से, उन्हीं को लक्ष्य माना गया है और उन्हीं के साथ प्रियंका की बात भी होगी, जिसके लिए उन्होंने कहा, अलग से एक स्लोगन भी दिया है कि सांची बात प्रियंका के साथ। इसके अलावा मोदी जी की तरह वो अपने बहुत सारी चर्चाएं भी वहां पर उन लोगों से करेंगे जो उस गांव के आसपास हैं। आज की उसमें देखा जाए तो अभी कोई जनसभा प्रियंका की आज नहीं होगी, बस केवल गंगा के किनारे किनारे जहां जहां पर प्रियंका पहुंचेंगे स्टीमर के जरिए, वहां पर लोगों का अभिवादन होगा और लाउड स्पीकर और लाउड हेलर वगैरह भी लगाए गए हैं ताकि प्रियंका नाव से भी अपनी बात अगर उन्हें कहना चाहें तो कह सकें। कुल मिला के देखा जाए तो उत्साह कांग्रेस के अंदर बनेगा, कार्यकर्ताओं के अंदर जोश बनेगा और पूर्वांचल में जो बिल्कुल हाशिए पर थी कांग्रेस, उसे हो सकता है कि कुछ नई संजीवनी मिल सके प्रियंका की इस गंगा यात्रा के जरिए। भुवन।
जी दिनेश, जो ये 140 किलोमीटर की यात्रा है, इस यात्रा में कई सारे ऐसे क्षेत्र होंगे जो बिल्कुल हम कहें कि गंगा नदी किनारे जो हैं वो पड़ेंगे, और उन क्षेत्रों में हम ज़्यादातर अभी देख रहे थे कि ऐसे इलाके हैं जहाँ पर गरीब तबका रहता है समाज का, जिन लोगों की अपनी अपनी कई समस्याएं हैं, मूलभूत ज़रूरतों का भी अभाव उन लोगों के पास है। तो आपको लगता है दिनेश, ऐसे तमाम बड़े वायदे भी करती हुई चलेंगी प्रियंका, जिसके कारण लोगों का भरोसा एक बार फिर से कांग्रेस के प्रति हो? क्योंकि आप खुद ये बता रहे हैं कि जहाँ जहाँ पर वो यात्रा कर रही हैं वहाँ वहाँ पर कांग्रेस बीते कई सालों में कमज़ोर हुई है। तो क्या लगता है उन गरीब कमज़ोर तबकों तक Priyanka Gandhi अपनी बात कन्वे कर पाएंगी, उसमें कामयाब हो पाएंगी क्या?
देखिए, बिल्कुल जो प्रियंका का जलमार्ग का जो जल यात्रा का रास्ता तय किया गया है उसमें मुख्य रूप से तीन समाज के लोग हैं।
जी।
पहली बात तो बिंद समाज के लोग हैं जो हमेशा गंगा किनारे ही रहते हैं और नाविक वगैरह उनसे जुड़े हुए लोग हैं, जो पहले भी कांग्रेस का वोट बैंक रहा है, लेकिन बीच में आज तक मोदी जी के आने के बाद में ये वोट बैंक उनसे अलग हो गया है। तो बिंद समाज उनके आज के जो जल यात्रा है उसका एक हिस्सा हो गई, उनसे मिलेंगे, बात करेंगे। इसके अलावा अगर आप देखें तो आगे जाने के बाद में मिर्जापुर में बुनकरों के साथ भी उनकी बातचीत है। इसके अलावा एक जगह वो दरगाह में भी जाएंगे। तो कुल मिलाकर के आप देखें जो उनका पुराना वोट बैंक कांग्रेस का रहा है, दलित का, ओबीसी का और मुस्लिम वाला वोट बैंक, उसी वोट बैंक को वो लक्ष्य में रख करके अपनी इस यात्रा को आगे कर रही हैं। और यही वजह है कि बीच बीच में वो महिलाओं से भी बात कर रही हैं, वो महिलाएं जो गांव की महिलाएं हैं और जिनकी काफी अच्छी पकड़ Priyanka Gandhi.